हे गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing well. So आज हम डिस्कस करेंगे MIGA के बारे में। अब ये MIGA क्या होता है, ये क्या है, कैसे है और ये क्यों है, इसके हम सभी क्वेश्चन के आंसर आज मैं आपको करूँगा और हम MIGA को ज़ीरो से लेके हंड्रेड तक पूरा जानेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताऊँ, ये जो टॉपिक है ये investment के सब्जेक्ट में कवर होता है। अब ये टॉपिक आपको वेरियस एग्जाम्स में और किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी आपको इसकी ज़रूरत पड़ सकती है। तो चलिए हम शुरू करते हैं और आज मैं आपको MIGA अच्छे से समझाता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर मैं आपको ब्रीफ इंट्रो दूँ कि ये MIGA है क्या, तो MIGA जो है ये world bank का जो ग्रुप है उसका एक पार्ट है। सिंपली अगर सिंपली बोलूँ, world bank है, world bank का एक ग्रुप है, उसमें पांच चीज़ें आती हैं, मतलब पांच एजेंसी आती हैं और ये उनमें से एक है, सिंपल। लेकिन world bank group क्या है, ये MIGA क्यों है यहाँ पे, ये थोड़ा सा मैं आपको एक स्टोरी के फॉर्म में समझाता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल चलिए शुरू करते हैं। देखिए हुआ क्या, हम सबको पता है सेकेंड वर्ल्ड वॉर 1945 में एंड हुई। अब वो वॉर तो एंड हो गई, क्यों जैसे यूएस ने जापान पे बॉम्ब फेंक के वॉर एंड हो गई, ठीक है, पर जब ये वॉर के बाद सब कंट्रीज़ ने अपने आप को देखा, एनालाइज किया पूरे वर्ल्ड को, तो हर जगह सिर्फ नुकसान ही नुकसान था, क्योंकि इकोनॉमिकली नुकसान हुआ, ठीक है, और इंफ्रास्ट्रक्चर सबके जब बॉम्बिंग होगी तो फिर वो भी नुकसान होगा, और investment का नुकसान, मतलब हर तरह तबाही तबाही थी। तो अब इन्होंने सोचा कि यार अब पूरे वर्ल्ड को हमें थोड़ा ग्रोथ के लेवल पे लाना पड़ेगा, ग्रोथ की सोचनी पड़ेगी, तो हम कैसे ग्रो करें। तो ये bretton woods की कॉन्फ्रेंस हुई, हम सब ये जानते हैं bretton woods की कॉन्फ्रेंस में चार पॉइंट्स डिस्कस हुए मेजरली, पर उनमें से दो सक्सेसफुल हुए। चार पॉइंट्स कौन से थे? एक आईबीआरडी बनाने की बात हुई, International Bank for Reconstruction and Development, एक इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की बात हुई, एक इंटरनेशनल ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन आईटीओ की बात हुई, और एक आईसीयू इंटरनेशनल credit unit की भी बात हुई थी। हालांकि ये जो लास्ट के दो बोले मैंने, आईटीओ और आईसीयू, ये मेटरलाइज नहीं हो पाए, ये सक्सेसफुल नहीं हो पाए, इनकी, इनको अडॉप्ट नहीं किया गया। हालांकि ये दोनों की भी बात हुई थी। और जो आईबीआरडी एंड IMF है, इनको हम जानते हैं, IMF इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और आईबीआरडी को हम world bank के नाम से जानते हैं। तो IMF अलग काम करता है, IMF को जिम्मेदारी दी गई कि आप बैलेंस ऑफ पेमेंट का जो भी क्राइसिस होगा पूरे वर्ल्ड में, आप उसके लिए कंट्रीज़ को फंडिंग करोगे। तो IMF की शर्तें होती हैं, वो उसके हिसाब से लोन देता है। आईबीआरडी का काम था कि आप रिकंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट करवाओगे जितने भी अब कंट्रीज़ को नुकसान हुआ है, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए पैसे दोगे। अगर किसी को कोई भी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट अपनी कंट्री में करना है तो world bank उसे लोन देगा। तो ये दोनों सेपरेटली काम करने लगे।
और ये दोनों सक्सेसफुल भी हुए। तो अब क्या हुआ कि world bank को अपने टाइम टू टाइम अपने साथ और भी एजेंसीज़ की ज़रूरत पड़ने लगी और उन एजेंसीज़ में फिर उसने धीरे धीरे I D L आया, international development association, I F C, MIGA and I C S I D. तो ये पांच पार्ट्स हैं इसके, उनमें से एक पार्ट है MIGA. मैं आपको और वीडियोस में चारों पार्ट भी कवर कराऊंगा, लेकिन आज हम बात करेंगे MIGA के बारे में। तो I hope इतना क्लियर होगा। अब आगे चलते हैं। What is MIGA? Simply समझते हैं कि चलो ठीक है, हमने समझा कि ये क्यों आया, अब हम समझते हैं कि ये है क्या, इसका काम क्या है। The multilateral investment guarantee agency, फिर से पढ़िए, multilateral investment guarantee agency, guarantee is an international institution that promotes investment in developing countries by offering political and economic risk insurance. Simply जो MIGA है ना, वो world bank का एक पार्ट है जो कि इंश्योरेंस प्रोवाइड करता है। किसको? कि डेवलपिंग कंट्रीज में आप जाके इन्वेस्ट कीजिए और अगर आपको लगेगा कि आपका पैसा उस कंट्री में डूब सकता है तो आप हमसे इंश्योरेंस लीजिए, हम आपको इंश्योरेंस देते हैं। इससे क्या होगा, अगर कोई डेवलप्ड कंट्री है या फिर वहाँ कोई पर्सन है जो कि डेवलपिंग कंट्री में इन्वेस्ट करना चाहता है, पर उसको डर है कि ठीक है यार मैं investment करूँगा वो तो ठीक है, लेकिन हो सकता है उस, उस कंट्री में मेरा पैसा डूब जाए। तो उस डूब जाए, जब भी डूब जाए बात आती है तो हम इंश्योरेंस की साइड जाते हैं और वो इंश्योरेंस जो विंग है world bank की वो है MIGA. I hope इतना क्लियर है। तो Multilateral Investment Guarantee Agency ये गारंटी देता है। अब कैसे देगा गारंटी, अब वो हम आगे देखते हैं। इसका एम क्या है? Its aim is to support economic growth, बिल्कुल सही बात है, रिड्यूस पॉवर्टी होगी, and to improve people's life through F D I into developing countries. अगर ये इंश्योरेंस दे रहा है तो अल्टीमेटली फ़ायदा किसका है? कंट्री का फ़ायदा है जो कि जिसमें investment आ रहा है, तो आने के लिए ही तो ये सिक्योरिटी दे रहा है। तो इसका काम यही है, ये इंश्योरेंस प्रोवाइड करता है। अब आगे देखते हैं इसके बारे में कुछ और बातें, जैसे कि इसका फॉर्मेशन हुआ था ट्वेल्थ ऑफ अप्रैल 1988 को, मेंबरशिप 182 कंट्रीज़ हैं एंड मोस्ट रिसेंट मेंबर है इसका Somalia. And coverage, coverage means ये ठीक है इंश्योरेंस देगा, लेकिन उस इंश्योरेंस की भी एक लिमिट होगी। क्या लिमिट है? ये 15 साल तक के लिए इंश्योरेंस देता है, ठीक है, and may extend to 20 years भी हो सकता है if justified by the nature of the project. तो मोस्टली ये 15 साल तक के लिए इंश्योरेंस प्रोवाइड करता है। MIGA was created to complement public and private sources of investment insurance against non commercial risk in developing countries. अब ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि नॉन कमर्शियल रिस्क का ही इंश्योरेंस देता है, ये कमर्शियल रिस्क का इंश्योरेंस नहीं देता है। अब ये दोनों में क्या डिफरेंस है वो मैं आपको बताता हूँ।
देखिए नॉन कमर्शियल रिस्क ये क्या होता है? MIGA offer insurance to cover five type of non commercial risk. पहले समझते हैं कि किस किस का इंश्योरेंस दे रहा है। Currency inconvertibility and transfer restriction. अगर मान लीजिए कि जैसे करेंसी इनकन्वर्टिबिलिटी का मतलब है कि डॉलर को रुपीज़ में चेंज कराना, डॉलर को यूरो में करवाना, तो वो होता है करेंसी को हम कन्वर्ट करवा रहे हैं। तो उसी के अगेंस्ट, मतलब अगर मान लीजिए किसी डेवलप कंट्री के नेशनल को या वहाँ की गवर्नमेंट को किसी डेवलपिंग कंट्री में इन्वेस्ट करना है, लेकिन अब वहाँ जहाँ इन्वेस्ट करना है वहाँ के पैसे उनके पास थोड़ी है, उनके पास तो अपनी कंट्री के पैसे हैं, तो अब उनको वो चीज़ कवर करनी है, ठीक है, वो चेंज करवाना है और उसका रिस्क है। रिस्क मीन्स डॉलर के मुकाबले, क्योंकि प्राइस फ्लक्चुएट होते रहते हैं, तो अगर वो रिस्क है तो वो भी MIGA कवर करता है। ट्रांसफ़र की कोई भी रिस्ट्रिक्शन आ रही है पैसों के ट्रांसफ़र की, वो भी ये कवर करता है। गवर्नमेंट एक्सप्रोप्रिएशन, मतलब उसे डर है कि वो जो कंट्री है डेवलपिंग कंट्री, वहाँ की गवर्नमेंट हमारी जो भी investment होगी उसको वो नेशनलाइज कर देगी, मतलब अपने कब्जे में ले लेगी, तो उसके अगेंस्ट भी ये रिस्क देता है कि अगर ऐसा हुआ तो हम आपको पैसे वापस करेंगे या जो भी इंश्योरेंस की यहाँ पे इनकी टर्म्स एंड कंडीशन होगी। Next is war, terrorism and civil disturbance अगर होता है तो ये उसके लिए भी रिस्क देता है, इंश्योरेंस देता है। नाउ ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट अगर किसी ने किया वो भी देगा। And non honouring of financial obligation, कोई भी पार्टी अपना फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन पूरा नहीं कर रही है तो उसको भी ये कवर करता है। तो ये पांच तरीके के बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं नॉन कमर्शियल रिस्क के। अब बात आती है कमर्शियल रिस्क क्या होता है। देखिए कमर्शियल रिस्क का मतलब है कि डे टू डे बिजनेस में होने वाला रिस्क जो कि कंपनी का मैनेजमेंट भी समझ सकता है। जो रिस्क है ना पांच तरीके के मेंशन है, ये जो है कंपनी के कंट्रोल के बाहर के रिस्क है, तो इन्हीं का तो इंश्योरेंस मिलेगा। अब जो रिस्क अगर कंपनी कंट्रोल कर सकती है, मान लीजिए उसने किसी को, कंपनी ने किसी को लोन दिया, अनसिक्योर्ड लोन दिया और पैसा डूब गया, तो भाई आपने क्यों दिया अनसिक्योर्ड लोन, ये तो आप कंट्रोल कर सकते थे। तो ये सब चीज़ें आती है कमर्शियल रिस्क में, मतलब डे टू डे बिजनेस में आपका नुकसान हो रहा है, wear and tear, interest rate का नुकसान, तो ये आपके कंट्रोल में है, ये आप समझिए, आपका मैनेजमेंट समझेगा। लेकिन जो नॉन कमर्शियल है उसके खिलाफ MIGA इंश्योरेंस प्रोवाइड करता है। आगे नाउ एलिजिबिलिटी, अब किसको देगा इंश्योरेंस? बहुत अच्छी एजेंसी है लेकिन इंश्योरेंस किसको देगा? ये देगा cross border investment made by investors in a MIGA member country into a developing member country. जो इन्वेस्टर है वो भी MIGA का मेंबर होना चाहिए, जैसे मैंने बोला वन एटी एट मेंबर्स हैं, और जो डेवलपिंग मेंबर कंट्री है वो भी मेंबर होनी चाहिए। पहली बात तो ये है दोनों ही मेंबर होने चाहिए। Second, in certain cases the agency may also insure an investment made by a national of the host country. मतलब अगर जो कंट्री है, मेंबर कंट्री है, उसका कोई नेशनल है, मतलब कोई इंडिविजुअल भी इन्वेस्ट करना चाह रहा है और बड़ी investment है, तो ये उसको भी सिक्योर कर सकता है। So MIGA insure new and existing investments. अगर कोई नई investment है उसके लिए भी आप इंश्योरेंस ले सकते हैं, और कोई ऑलरेडी आपने investment कर रखी है उसके लिए भी आप इंश्योरेंस ले सकते हैं। नाउ अब ये हर चीज़ में इंश्योरेंस देगा? नहीं देगा, कोई नहीं देता हर चीज़ में इंश्योरेंस। हर इंश्योरेंस कंपनी की अपनी कोई कंडीशन होती है। तो ये तो MIGA है, सबसे बड़ी इंश्योरेंस कंपनी। तो देखिए ये किस किस प्रोजेक्ट्स में नहीं देता गारंटी, और ये जेन्युइन मतलब लॉजिकल है कि देनी भी नहीं चाहिए। किस में? प्रोडक्शन और trade in any product और activity deemed illegal under host country laws और सब्जेक्ट टू इंटरनेशनल बैन। जो होस्ट कंट्री मतलब जहाँ investment आ रही है वहीं इलीगल है, उन्होंने अपने लॉ में ही उसे इलीगल बोला है, या बैन किया हुआ है, और इंटरनेशनल भी बैन लगा है, या उस किसी भी प्रोडक्ट में, जैसे कि फार्मास्यूटिकल की कोई दवाई है, पेस्टिसाइड है, हर्बिसाइड है, ओजोन डिप्लीटिंग सब्सटेंस है, तो उनको क्यों ये कवर करेगा जहाँ इंटरनेशनल बैन है या फिर होस्ट कंट्री ने बैन लगाया हुआ है, तो उनको ये कवर नहीं करता। नेक्स्ट इज प्रोडक्शन और ट्रेड इन वेपन्स, वेपन्स को बिल्कुल नहीं करता। प्रोडक्शन और ट्रेड इन अल्कोहलिक बेवरेजेस को नहीं करता। प्रोडक्शन और ट्रेड इन टोबैको को नहीं करता। गैम्बलिंग, कसिनो और इक्विवेलेंट एंटरप्राइज, मतलब इसी के जैसे और भी एंटरप्राइजेस हो सकते हैं, उनको भी ये कवर नहीं करता है। एंड प्रोडक्शन और trade in radioactive materials, मतलब न्यूक्लियर के यूरेनियम, थोरियम, ये जो भी होते हैं रेडियो एक्टिव मटेरियल्स, इनको ये कवर नहीं करता है। नाउ इसकी अब फीस कितनी है इंश्योरेंस लेने की? इसकी एक डेफिनेटिव एप्लीकेशन फ़ीस होती है कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है और ये इसकी फ़ीस है। ये इसकी वेबसाइट पे मेंशन है, मैंने वहीं से ली गई है। सो ये five thousand dollar for cover of less than, अगर आप ट्वेंटी फाइव मिलियन डॉलर तक की investment कर रहे हैं तो आपको पाँच हज़ार डॉलर इसकी इंश्योरेंस फ़ीस देनी है और आपकी पच्चीस मिलियन डॉलर की जो भी investment है वो कवर हो जाएगी उस तक की। अगर उससे ज़्यादा की है, पच्चीस से ज़्यादा की investment है, तो आपको दस हज़ार डॉलर की फ़ीस देनी है और आपकी वो जो भी investment है वो इंश्योरेंस के दायरे में आ जाएगी। So this is the end of the video. ये MIGA के बारे में सब कुछ था। आई होप आपको समझ आया होगा। सो स्टे ट्यून्ड, बने रहिए। Thank you so much, bye bye.